वही वीडियो देखो जो आए बिना ब्रेक के, बिना ब्रेक वाला वीडियो बोले सबसे हार्ड।
अभी डाउनलोड करें तक ऐप, देख बिना ब्रेक।
उनको इतने ही बयान देने हैं तो राहुल गांधी जी से बहस कर ले वो। कश्मीर भारत का हमेशा हमेशा से के लिए अंग बनकर रहेगा। फादर ऑफ इंडिया आप नहीं है, राष्ट्रपिता तो महात्मा गांधी ही है।
क्या कांग्रेस में कहीं ना कहीं एक डर है कि अनुच्छेद 370 को भाजपा प्रदेश में मुद्दा बना सकती है और उस वजह से जो चुनाव हैं उनको डायरेक्टली नहीं करवाया जा रहा?
एक बात मुझे बताइए, जहां तक अनुच्छेद 370 का सवाल है, राजस्थान की जनता ने बीजेपी वालों से पूछा है बहुत जगह कि पहले तो ये धारा 300 अनुच्छेद 370 उसका अर्थ बताओ हमको, है क्या ये? बार बार जाते हैं कि 370 पे इनके राष्ट्रीय नेता आते हैं। वही लोगों ने उनको खड़े होकर सवाल पूछा कि धारा 370 में जो तीन पॉइंट थे उनमें से दो उन्होंने हटा दिए। उन्होंने कहा अब दो झंडे, जो राजा हरि सिंह का झंडा था वहाँ की रियासत का, वो हट गया, वो एक टेम्परेरी गारंटी थी, और एक वहाँ पे जो ज़मीन कोई खरीद नहीं सकता था, अब वो ज़मीन की गारंटी हट गई, अब वहाँ जाके ज़मीन खरीद सकता है, ये टेम्परेरी है मैंने। लेकिन एक और था उसमें कि पंडित नेहरू ने ये व्यवस्था करवा दी थी, राजा हरि सिंह से जब समझौता हुआ तो उसमें ये कहा कि दो झंडे होंगे और एक वहाँ पे कोई ज़मीन नहीं खरीद सकता, ये टेम्परेरी रूप से लागू हुई दो। एक शर्त और थी, लोग उसको भी पढ़ने लग गए, अब समझने लग गए, इसीलिए इनका माहौल नहीं बन रहा। उसमें पंडित नेहरू ने लिखवा लिया राजा हरि सिंह से कि कश्मीर धार अनुच्छेद 370 एक के अनुसार हमेशा हमेशा के लिए भारत का अंग रहेगा, ये भी पंडित नेहरू ने लिखवाया। तो कश्मीर पंडित नेहरू की इस शर्त से पहले तो भारत का हिस्सा ही नहीं बना था, पंडित नेहरू ने कश्मीर को भारत में शामिल किया। ये बात लोगों को पता है, पढ़ा लिखा आदमी सब पढ़ता है और वो जानता है कि ये 370 जैसे मुद्दे जो एजेंडा ये चुनावी मूड बनाते हैं, वो महात्मा गांधी, पंडित नेहरू सबको चैलेंज करते हैं। लेकिन पंडित नेहरू जो कश्मीर को भारत में लेकर आए, कश्मीर का हिस्सा, कश्मीर को भारत का हिस्सा बनाया, आज उनको जब वो चैलेंज करते हैं तो लोग हंसते हैं कि आप आज़ादी की लड़ाई में आपकी कोई भूमिका नहीं थी, आप किसी को मानते नहीं है, ना पंडित नेहरू को, ना महात्मा गांधी को, ना शहीद भगत सिंह, ना चंद्रशेखर आज़ाद, ना आ, किसी को, किसी भी, ना सुखदेव, ना राजगुरु, और आप किसी को मानने को तैयार नहीं, आप अपनी अपनी बात कहते हैं। तो पहले तो प्रधानमंत्री जी को ये बताना चाहिए तीन शर्तें कौन कौन सी थी 370 में से, कौन कौन सी उन्होंने हटा दी और किस आधार पर हटा दी, क्योंकि वो टेम्परेरी थी इसलिए आपने हटा दी। लेकिन जो एक शर्त और है कि कश्मीर हमेशा हमेशा के लिए भारत का अंग बनकर रहेगा, तो वो भी तो पंडित नेहरू ने लागू करवाई थी, वो तो बीजेपी ने लागू नहीं करवाई। तो हमेशा हमेशा के लिए कश्मीर को हिस्सा भारत का बनाया पंडित नेहरू ने, आप उन्हीं पंडित नेहरू को नेहरू को तो इतिहास कभी जिस तारीख को जो हो गया वो कभी बदला नहीं जाता है, वो वो ही रहता है। तो आप इतिहास में जो आंदोलन हुआ, महात्मा गांधी जी को गोली रखी लगी, कितनी तारीख को लगी, 2 अक्टूबर को उनका जन्म हुआ, तो वो सब तय है ना।
तो कांग्रेस क्या चाहती है?
तो आप मेरी बात बताइए, मेरी बात मेरी बात बताइए।
370 आपको लगता है कि वापस आना चाहिए?
तो जब कश्मीर को भारत का अंग इन्होंने बनाया और 370 के मुद्दे पर कांग्रेस पार्टी ने यही तो बात बोली कि आपका तरीका गलत है, आप इसको वोट के एजेंडे से जोड़कर माहौल बनाकर क्यों कर रहे हैं? आपको करना है तो पूरा कंसेंसस कंसेशन बना आप आपस में विचार विमर्श के साथ सहमति बनाकर भी कर सकते हैं। तो आप सहमति से नहीं करना चाहते, आप जिसकी जरूरत नहीं थी लोकसभा में बहस कराने की, उसके लिए बहस करें तो टेम्परेरी हिस्सा था, दो शर्तें आप हटा देते, आप बात कर लेते सबसे। और ऐसा तो कोई मना नहीं कर रहा, आपने तो टारगेट किया, हम ये कर रहे हैं, ये रोक रहे हैं। कौन रोक रहा था? कब रोका कांग्रेस ने? कांग्रेस ने तो कभी, पंडित नेहरू ने तो खुद ने कहा था धारा 370 घिस घिस कर खत्म हो जाएगी, और वो दिन आ गया, घिस घिस कर खत्म हो गई। तो कांग्रेस कब कह रही है, कब कह रहा है कांग्रेस का कोई नेता? ये बार बार जो 370 को मुद्दा बनाते हैं, इनकी नीयत में खोट है। आर्थिक मंदी जबरदस्त है, आर्थिक मंदी में हालात खराब है, बेरोजगारी, भुखमरी से लोग आत्महत्या कर रहे हैं, देश के हालात बिगड़ रहे हैं। आप बार बार नारों से, मुद्दों से देश की जनता का पेट भरना चाहते हैं। और आप पंडित नेहरू और महात्मा गांधी, इन सबको आप चाहे सरदार पटेल, सरदार पटेल कौन थे? सरदार पटेल वही थे जिन्होंने इसी आरएसएस के लिए क्या कहा था, बेन लगाया था सरदार पटेल ने। आज आप सरदार पटेल की मूर्ति लगाकर अपने पाप ढकना चाहते हैं, तो आपके पाप नहीं ढकेंगे इससे। आप आजादी की लड़ाई में कहीं नहीं थे। आप देश के जो मुख्य मुद्दे, जब आजादी की लड़ाई लड़ी, एक ही तो लड़ाई हुई आजादी की, उसके बाद देश आजाद हो गया, तो आप राष्ट्रपिता को चैलेंज नहीं कर सकते। आप जो घट गया इतिहास में, कश्मीर को भारत का हिस्सा बनाने वाले पंडित नेहरू ही थे, उन्होंने कश्मीर को ये लिखा धारा में कि कश्मीर हमेशा हमेशा के लिए भारत का अंग रहेगा। ये बीजेपी ने नहीं लिखा, कश्मीर उनके दिल में बसता था हमेशा, वो कहते थे पंडित नेहरू, और कश्मीर को भारत का हिस्सा बना दिया उन्होंने। आज इसीलिए कश्मीर हमारा है। उस वक्त राजा हरि सिंह जब पाकिस्तान ने हमला किया, पढ़ लेना हिस्ट्री, तो फौजें जब अंदर आ रही थी तो शेख अब्दुल्ला जो उनके मंत्री थे, उन्होंने कहा भैया पंडित नेहरू से बात करो, नहीं ये पाकिस्तान कब्जा कर लेगा। तब उन्होंने पंडित नेहरू से बात की, सेना गई हिंदुस्तान की और उनको खदेड़ा पाकिस्तानियों को। तब पंडित नेहरू को मौका मिला कि ये मौका है, तो उन्होंने जब दो शर्तें रखी कि हमारी ये दो शर्त मानो तो हम आए हिंदुस्तान में, बोले ठीक है दो आपकी मान लेता हूँ टेम्परेरी रूप से घिस घिस कर दूं, फिर भी उन्होंने कहा घिस घिस कर दूं, एक मेरी मान लो। तो उन्होंने हमेशा हमेशा के लिए पंडित नेहरू ने लिखवा लिया, भारत कश्मीर भारत का हमेशा हमेशा के लिए भारत का अंग बनकर रहेगा, हमेशा हमेशा, तो परमानेंट हो गया।
क्या कांग्रेस चाहेगी कि अगर उनकी सर, आपकी सरकार बने तो आने वाले समय में जैसी पहले स्थिति थी 370 को लेकर वैसे वापस लाए?
आप एक बात बताइए, ये बात जो आप कर रहे हैं मेरे से, अब जो होना था वो हो गया, ये कोई बहस का मुद्दा ही नहीं रहा। पूरा देश कांग्रेस क्या चाहती है वो हमारे नेता बोल चुके हैं, वो देश के हित में बोले नहीं।
क्योंकि मोदी बार बार मोदी बार बार चैलेंज कर रहे हैं।
सुनिए आप, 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 मेरी बात सुनिए, MODI जी का जवाब राहुल गांधी जी लोकसभा में दे चुके हैं। मैं MODI जी तो अभी जो बयान दे रहे हैं महाराष्ट्र में, वो तो वोट के लिए दे रहे हैं। आप बताइए देश का एक प्रधानमंत्री जो बयान दे रहा है वो क्या बयान दे रहे हैं? उनको इतने ही बयान देने हैं तो राहुल गांधी जी से बहस कर ले, वो दोनों बैठ जाएं एक दिन टीवी पर, फैसला हो जाएगा। कांग्रेस क्या चाहती है, सोनिया जी के साथ बैठ जाएं वो, मतलब ये तो वो फैसला करेंगी सोनिया जी, वो मैं तो कर नहीं सकता। लेकिन जो इतिहास में लिखा हुआ वो मैंने आपको बताया है, मैंने तो जो पढ़ा आप भी पढ़ लेना। ये तो गूगल पे जाओगे, इतिहास पे जाओगे तो लिख पता चल जाएगा पंडित नेहरू ने ही ये लिखवाया कि कश्मीर भारत का हमेशा हमेशा से के लिए अंग बनकर रहेगा। वो तो टेम्परेरी नहीं लिखवाया, तो परमानेंट लिखवाया, तो उसकी तो धन्यवाद दो पंडित नेहरू को आप। उन्होंने भी कहा था धारा 370 के जो दो प्रावधान है, दो झंडे और जमीन निकलेगी घिस घिस कर खत्म हो जाएगी, ये भी पंडित नेहरू ने कहा, ये भी भारतीय जनता पार्टी मानेगी। आप और फिर बीजेपी किस पे एहसान कर रही है? पचास साल से आपका मुद्दा है ये। हम आएंगे तो, लेकिन धारा तीन सौ, अनुच्छेद 370 नहीं हटा पाई है बीजेपी, अभी नहीं हटाया। यदि वो हट जाएगा तो कश्मीर चला जाएगा। उसमें यह भी तो है कि कश्मीर भारत का हमेशा हमेशा के लिए अंग बनकर रहेगा, ये भी तो है। आपने दो पॉइंट हटाए हैं धारा तीन सौ, अनुच्छेद 370 के, अनुच्छेद 370 नहीं हटाए, आप पढ़ लो। ऐसे तो 371 हिमाचल में भी है, वहां भी आप जमीन नहीं खरीद सकते। नागालैंड में बहुत जगह ये हालत है, उनको मुद्दा क्यों नहीं बना रहे? आप इस देश में यह साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि फादर ऑफ इंडिया आप नहीं है, राष्ट्रपिता तो महात्मा गांधी ही है, दुनिया जानती है, आप महात्मा गांधी नहीं बन सकते। ये आप झूठ बोलकर आप थोड़े दिन माहौल बना सकते हो, लेकिन इतिहास की सच्चाई को आप कभी भी नहीं छुपा सकते, ये मेरी गारंटी है।
तो ये थे गहलोत सरकार में वरिष्ठ मंत्री PRATAPSINGHKHACHARIYAWAS ये कहते हुए कि अनुच्छेद 370 के दो प्रावधान हटाए हैं भाजपा ने, पूरी तरह से उसको नहीं हटाया। और इनका ये भी मानना है कि भाजपा इसको मुद्दा बनाए हुए है, पर नेहरू इसको ये कहकर लाए थे कि कश्मीर हमेशा के लिए भारत का अंग रहेगा। कैमरा पर्सन निखिल शर्मा के साथ देवंकुर वधावन, जयपुर।